Welcome back friends. सो स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा आपके अपने channel my study channel पर। तो आज हम आपका Supplementary Book CLASS7 का चैप्टर नंबर 1 यानी कि The Tiny Teacher करने वाले हैं। ठीक है, तो ये चैप्टर जो है ये Tiny Teacher पर आधारित है। ठीक है, तो अब आपको कमेंट सेक्शन में सबसे पहले बताना है कि ये Tiny Teacher कौन है। ठीक है, और आप इस Tiny Teacher के बारे में क्या-क्या सोचते हैं, अपने थॉट्स जो हैं आपको चैट बॉक्स में ज़रूर से लिखने हैं। ठीक है, तो आइए इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। Name the smallest insect you have seen. सबसे छोटा सा जो वो है इंसेक्ट, उसका नाम जो है वो बताइए जो आपने देखा है। एंड द वाइजेस्ट, और, और जो सबसे ज़्यादा वाइजेस्ट है। ठीक है, इज इट द फ्लाई? क्या वो फ्लाई है? No, it isn't. Is it the mosquito? क्या वो मच्छर है? No, not the mosquito. Then it must be the worm. तो क्या पता वो वॉर्म हो। नो, नन ऑफ दीज। इनमें से कोई भी नहीं, यानी कि उपयुक्त कोई भी नहीं। इट इज द आंट, वो चींटी है। The commonest, the smallest but the wisest insect. वो सबसे कॉमन है, देखी सुनी है। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो है ना चींटी हम अपने घर पा सकते हैं। देखो चींटी एक ऐसी इंसेक्ट है जिसे अब हम अपने घर के हर कोने में जो है वो देख सकते हैं। ठीक है, ऐसी कोई भी प्लेस नहीं है जहाँ पर चींटी नहीं है। ठीक है, the story of an ant's life sounds almost untrue. जो स्टोरी ऑफ आंट है, यानी कि आंट की लाइफ जो है, उसकी जो स्टोरी है, उसकी जो कहानी है, वो ऑलमोस्ट जो है अनसही है, यानी कि उसे ट्रू नहीं माना जाता, उसे गलत माना जाता है। But people have kept ants as pet, लेकिन उन्होंने अपने, उसे अपने पालतू जानवरों की तरह रखा है। ठीक है, and have watched their daily behaviour closely. और आप देख सकते हो, अगर आप कोई भी चींटी, मतलब आप कोई भी चींटी की, अ, जो है बिहेवियर को ऑब्जर्व करोगे तो आप देख सकते हो कि वो कितनी मेहनत करती हैं। ठीक है, तो आपने कई बार जो है इस चीज़ को भी नोटिस किया होगा। अगर नहीं भी किया है तो कोई बात नहीं, डेली आपके घर में चींटियाँ होती हैं तो आप कोई ना कोई, अ, अपना जो समय है उसे निकाल कर उन्हें पक्का देखिएगा। ठीक है, उनका जो बिहेवियर है उसे क्लोजली ऑब्जर्व कीजिएगा कि वो क्या करती है। ठीक है, so we, uh, we know a number, so we know a number of facts about the tiny hard working and intelligent creature. तो जो हमारी एंट है इसे, इसके बारे में हमने काफ़ी ज़्यादा जो है वो फैक्ट्स जो है अपने जाने होंगे। ठीक है, तो अगर आपने इनमें से कोई भी फैक्ट जाना है तो आप वन टू फाइव फैक्ट्स जो है कमेंट बॉक्स में लिख कर भेज दीजिएगा, ठीक है। ये भी आपके आपकी कॉमन सेंस जो है उसे आ, मतलब कि उसे करने के लिए, टेस्ट करने के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे थे। सो ये टाइनी है, छोटी है, हार्ड वर्किंग है, बहुत मेहनती है एंड इंटेलिजेंट, और ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, समझदार भी है और इसे इंटेलिजेंट क्रिएचर भी बोला जाता है, ठीक है। An ant uses its feelers, ठीक है, फीलर्स यूज़ करती है, या आप उसे एंटीने भी बोल सकते हो, ठीक है, टू टॉक, बातें करने के लिए, to other ants by passing messages through them, ठीक है। Watch a row of ants moving up और down the wall. Each each ant greets all the other coming from the opposite direction by touching their feelers. So वो अपने फीलर्स को ही इस्तेमाल करके, अपने जो फीलर्स यानी कि एंटीने हैं जो, उसे इस्तेमाल करके जो है दूसरी एंट्स को ग्रीट करती है, उनसे बातें करती है, ठीक है। तो आप इस इमेज में भी जो है देख सकते हो, है ना, इस इमेज में भी आप देखोगे कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है एंट्स हैं और वो एक रो में चल रही हैं और दो एंट्स बड़ी सी हैं, ये आपस में क्या कर रही हैं, अपने एंटीने से, अपने फीलर से टॉक कर रही हैं, एक दूसरे को मैसेज दे रही हैं, एक दूसरे को ग्रीट कर रही हैं, ठीक है। सो ये था आपका इसका पार्ट नंबर वन। आई होप आपको पार्ट नंबर वन जो है वो, अ, जो है क्लियर हो गया होगा। तो एक बार हम शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं। इसमें हमें एंट के बारे में बताया गया है जो कि बहुत ही ज़्यादा wisest, commonest, the smallest but the wisest insect है, ठीक है। इसकी जो स्टोरी होती है यानी कि इसकी जो कहानी है वो अनट्रू, अनसही होती है। लोग जो है काफ़ी ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो इसकी स्टोरी को बिलीव नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा छोटी होती है, हार्ड वर्किंग, बहुत मेहनती होती है और इन्हें इंटेलिजेंट क्रिएचर भी कहा जाता है, ठीक है। और ये इनके पास क्या होता है, देखो ये हमारे तरह मुंह से बातें तो, बातें तो कर नहीं सकती है, सॉरी गाइस, बातें तो कर नहीं सकती हैं हमारे से, तो इसीलिए इनके पास क्या होते हैं, फीलर्स होते हैं। क्या होते हैं, फीलर्स, जिन्हें हम एंटीने भी बोल सकते हैं। तो उसके द्वारा ये एक दूसरे से बातें करती है, एक दूसरे को ग्रीट करती है और अपनी बातों को दूसरी आंट्स तक पहुंचाती है। सो आई होप आपको पार्ट नंबर वन क्लियर हुआ होगा। सो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो पक्का इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और एक और बात, अगर आपको पार्ट वन में कोई भी डाउट है तो आप बिंदास होकर पूछिएगा, ठीक है, उसका जवाब आपको जल्द से जल्द मैं देने की कोशिश करूँगी, ठीक है। लेकिन पूछना ज़रूरी है, अपने डाउट साथ साथ क्लियर करना जो है ना ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है। So thank you friends, part two will be coming and uploaded soon. So bye bye, take care.